दूस एटी इंडिया सद्यों की प्रतिच्छा के बार वह राम आदे वह राम आदे वह राम प्रतिच्छा के बार वह राम मंदिर के विरोधी सत्तावन मुस्लिम देश 22 जन्वरी 2024 को राम मंदिर में राम लला की प्रान प्रतिच्छा ने जहां 140 करोण हिंदुस्तानियों को गदगद कर दिया है तो वहीं दूसरी तरफ सत्तावन मुस्लिम देशों में राम मंदिर को लेकर गदर मचा हुआ है हद तो तब हो गई जब OIC यानि सत्तावन मुस्लिम देशों के संगटन Organization of Islamic Corporation ने अयोध्या में राम मंदिर निर्मान पर आपत्ती जाहिर करते हुए कहा कि पहले बाबरी मस्जिद खड़ी थी भारतिय शहर आयोध्या में जिस जगा पर पहले बाबरी मस्जिद ढहाई गई थी वही राम मंदिर का निर्मान और इसकी प्राण प्रतिष्टा गंबीर चिंता का विशे है OIC इन कदमों की निंदा करता है जिनका लक्ष बाबरी मस्जिद जैसे महतपूर्ण स्लामिक स्थलों को मिटाना है बाबरी मस्जिद उसी स्थान पर पांच सदी तक खड़ी थी OIC को बाबर से प्यार राम मंदिर से नफरत अयोध्या में भव्वे राम मंदिर निर्मान और राम लला की प्राण प्रतिष्टा से एक दो नहीं बलकि पूरे 57 मुस्लिम देशों को मिर्ची लगी है इससे पहले पाकिस्तान ने भी प्राण प्रतिष्टा समारों पर सवाल उठाये थे और कहा था कि ये भारत के लोकतंत्र पर धंबे कितना बनेगा OIC ने राम मंदिर का विरोध करके एक बार फिर ये साबित कर दिया है कि OIC भारत के धार्मिक और समेजिल मुद्दो पर बयान देकर खुद को मुस्लिमों का मसीह साबित करना चाहता है इससे पहले 57 मुस्लिम देशों के संगठन OIC ने जम्मू कस्मीर से 370 हटाने की निंदा की थी और इसे भारत का एक तरफा फैसला बताया था 22 जन्वरी से अब तक लाखो रामभक रामलला के दर्शन कर चुके हैं आयोध्या की तस्वीरे देखकर पाकिस्तान दहाले मार कर रो रहा है 57 मुस्लिम देशों वाले संगठन OIC में पाकिस्तान भी शामिल है जो बार-बार सौधी अरब पर दवाव डाल रहा था कि वो OIC के जरिये राममंदिर के खिलाफ अंतराश्टे स्तर पर सक्त कदम उठाए इधर देश में कई हिंदू संगठनों ने राममंदिर का विरोध करने पर OIC की कड़ी निंदा की है पहले बाबर आया या पहले राम है पहले तो वहाँ पर मंदिर था बाबर के समय उसको तोड़ दिया गया और बाबरी महजीद बना दिया गया मेरा जो राममंदिर था हम लोग अपना राम मंदिर को पुना वापस ले लिए वहाँ जो है जवर्दस्ती का महजिद बनाया गया अबरी बाबरी महजिद नहीं था बाबरी महजिद हो कह रहा है बाबरी महजिद हमारा उस अनातर मंदिर था मैंने उसको जिन्नोधार किया हूँ मैं उसको बनवाया हूँ, नए सीरे से उसको मैंने बनाया है OIC का दोहरा चरित्र, मंदिर का विरोध, मस्जित का समर्थन सौधी अरब के जद्दा में OIC के 57 मुस्लिम देशों की तरफ से राम मंदिर पर नफरती बयान दिये गए हैं लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि यही OIC राम मंदिर बनने का विरोध कर रही है लेकिन वहीं दूसरी तरफ जॉलाई 2020 में जब तुर्की ने जबरन डेड़ हजार साल पुराने चर्च को मस्जित बनाया था तो यही OIC चुप्पी साधे बैठा रहा था जराब साल 2020 की इन तस्वीरों को देखिए जहां तुर्की के राष्टपती चर्च को मस्जित बनाते वक्त स्तानबुल में मौझूद एतिहासिक इमारत हागिया सोफिया को चर्च से मस्जित बना रहे हैं 22 जनवरी 2024 को पीम नरेन रमूदी की अजमानी में राम लला की प्रान प्रतिश्टा हुई देश से लेकर दुनिया भर में राम मंदिर को लेकर जश्नोन आया गया तो वहीं जॉलाई 2020 में तुर्की के राष्टपती रेचेप तैयप अर्दुआन ने इस्तानबुल के एतिहासिक आगिया सोफिया चर्च को दुबारा मस्जित में बदलने के आदेश दे दिये थे जिसके बाद चर्च को मस्जित बनाया गया था वहीं 500 साल के धीशन संधर्ष और कानूनी लडाई के बाद सुप्रीम कोट के आदेश पर अयुद्या में राम मंदिर बनाया गया कोट आदेश पर अयुद्या में ही 5 एकड़ से ज्यादा जमीन मस्जित के लिए भी दी गई राम मंदिर बनाते वक्त सभी पक्षों की भावनाओं का पूरा ख्याल रखा गया है जबकि तुर्की में 1500 साल पुराने चर्च को तुर्की के राश्टपती रेचेप तयब अर्दुआन के इसलामिक जुरूम के चक्कर में मस्जित बना दिया गया साल 2020 में चर्च को मस्जित बनाते वक्त राश्टपती रेचेप तयब अर्दुआन ने पूरी दुनिया में ये सावित करने की कोशिश की कि वही इसलामिक मुलकों के सबसे बड़े खलीफा है जो चर्च को मस्जित में बदल सकते हैं हैरानी की बात तो ये कि लगभग चार साल के अंदर ही 57 मुस्लिम मुलकों से बनी OIC का 12 चरित्र सामने आ चुका है जहां योध्या में बने राम मंदिर का OIC विरोध कर रहा है तो वहीं दूसरी तरफ तुर्की में चर्च को मस्जित बनाने पर OIC ने अभी तक चुपी साद रखी है सतामन देशों के मुस्लिम संग्ठन ने राम मंदिर का विरोध करके दुनिया वर के हिंदू संग्ठनों को नराज कर दिया है हैरानी की बात यह है कि जहां OIC राम मंदर बनने का विरोध कर रहा है वहीं जब तुर्की ने जवरन एक चर्च को मस्जिद में तब्दील कर दिया तो ये तुर्की के कदम पर OIC चुप्पी सादे बेठा रहा था आप हागया सोफिया चर्च के बारे में भी जान लीजिए देखे जहां एक तरफ OIC राम मंदर के निर्मान का विरोध कर रहा है पुर्जोर विरोध सामने आ रहा है तो वहीं आज से चास साल पहले तुर्की में चर्च को मजद बनाते वक्त OIC ने चुप्पी साद रखी थी पूरी डीटेल इस वक्त आपके सामने हमका चचा चठा के जरिये देने जा रहा है दरशल खरीब 1500 साल पुराने हागिया सोफिया चर्च को तुर्की के राश्पती एरद्वान ने साल 2020 में मजद बनवा दिया था हागिया सोफिया को पहले चर्च से मजद बनाया था यह जो मस्जद था वो फिर से मुजडेम बन गया था यह वक्त तुर्की के लिए बह्त मुश्किल वक्त रहा बहलत कटिन दोज से वो गुजर रहा था लेकिन साल 2020 में देखिए साल 2020 किस तरह से खास रहा दरसल ऐसा दावा किया जाता है कि साल 2020 का चुनाव जीतने के लिए राश्टपती एर्दवान ने म्यूजियम बन चुके चर्च को मज़द बनवाया था क्योंकि उन्होंने चुनाव में अपने समर्थकों से चर्च को मज़द बनाने का वादा किया था हैरानी की बाद तो ये है कि पाकिस्तान से हिंदू मंदिर और हिंदूों का सफाया करने वाला पाकिस्तान भी राम मंदिर पर भड़काओ बयान देने में जुटा है राम लला की प्राण प्रथिष्टा के बाद से पूरे पाकिस्तान में मातम जैसे हाला थे यह चीज समझ नहीं आती मुझे कि अगर यहां पर कोई मंदिर बनता है तब भी मुसल्मानों पर जुलम होता है अगर डिवलप्मेंट होती है तब भी मुसल्मानों पर जुलम होता है अगर कश्मीर की बाद मतलब उठती है तो तब भी मुसल्मानों पर जुलम होता है तो कि सारे मंदिर भी बनेंगे ये बहुत जरूरी है तो बदाई हो तमाम हिंदुस्तानियों को मुसल्मान सिख हिंदू पार्सी जो भी हैं कि ये एक बहुत अजीम काम होने जा रहा है और उसके लिए मैं सिर्व इतना कहूंगा कि जे श्री राम हमारे पुर्खों की की हुई भ जोटा सा करेक्शन हुआ है ऐसे हालात में सवाल उट रहे हैं कि आखिर OIC को भारत के राममंदिर पर एतराज क्यूं है जो समविधानिक और कानूनी तरीके से बना है भारत के कई मुसलिम संगठनों ने OIC के बयान की निम्दा की है OIC ने जो बयान जारी किया है वो बयान से हम इतफाक नहीं कर सकते और ना भारत का मुसल्मान इतफाक कर सकता है कुछ जानकारों के मुताबिक OIC में शामिल सभी सत्तावंदेश राममंदिर का विरूद भी नहीं कर रहे हैं लेकिन संगठन में होने की वज़ा से साथ देना इनकी मजबूरी है अब देखना होगा कि राममंदिर पर OIC बयान तक सीमित रहेगा या फिर भारत इस पर सकत प्रतिक्रिया देगा अब देखना होगा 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 झाल झाल